Hello friends, Ram net JRF channel में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जो भी स्टूडेंट्स हिंदी साहित्य से किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे TGT, PGT, NET JRF and other assistant professor, तो सभी के लिए ये वीडियोस काफ़ी हेल्पफुल है, क्योंकि हम इसमें आज महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करेंगे और जो ये क्वेश्चंस हैं ये ओल्ड सिलेबस से मैंने लिए हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। तो आइए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। कुटज के लेखक हैं A Hazari Prasad Dwivedi, B Ramchandra Shukla, C Kubernath Rai या डी विद्यानिवास मिश्र। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए हजारी प्रसाद द्विवेदी। कुटज के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई बार पूछा भी गया है और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ चौसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। काव्य में उदात्त तत्व को सर्वाधिक महत्व किसने दिया है? ए प्लेटो ने, बी अरस्तु ने, सी लोंजाइनस ने या डी इलियट ने। तो काव्य में उदात्त तत्व को सर्वाधिक महत्व किसने दिया है? इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा सी लोंजाइनस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। तीसरा है, पहल का संपादक कौन है? A Rajendra Yadav, B Ravindra Kalia, C Gyan Ranjan या डी विश्वनाथ तिवारी। तो पहल के संपादक हैं, इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा सी ज्ञान रंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। कहाँ गए धनपति कुबेर, कहाँ गई उसकी वह अलका, नहीं ठिकाना कालिदास के व्योम प्रवाह गंगा जल का। यह पंक्तियाँ किस कविता से ली गई है? ए सतरंगे पंखों वाली, बी रंगे वाली, ए बी कालिदास, सी युगधारा या डी बादल को गिरते देखा है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा डी बादल को गिरते देखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अज्ञेय की कविता यह दीप अकेला किस काव्य संकलन में संकलित है? ए इत्तेलम, बी हरिघास पर क्षण भर, सी चिंता या डी बावरा अहेरी। तो जो अज्ञेय की कविता है यह दीप अकेला किस काव्य संकलन में संकलित है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा डी बावरा अहेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सिक्स, कछुआ धर्म किस विधा की रचना है? ए संस्मरण, बी रेखाचित्र, सी निबंध या डी कहानी। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा सी निबंध। कछुआ धर्म निबंध विधा की रचना है और ये भी ध्यान रखें कि ये किसकी है, तो ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का निबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सेवंथ, ए लड़की किसकी रचना है? A Maitri Pushpa, B Manu Bhandari, C Mamta Kalia या डी कृष्णा सोबती। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा डी कृष्णा सोबती। ए लड़की जो रचना है वो कृष्णा सोबती की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्रम शब्द की व्युत्पत्ति किस प्रक्रिया से हुई है? ए तत्सम, बी तत्सम, सी अनुवाद या डी तद्भव। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा हमारा डी तद्भव। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, साहित्य लहरी के रचनाकार हैं A Tulsidas, B Surdas, C Namdev या डी सुंदरदास। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा हमारा सूरदास। साहित्य लहरी के रचनाकार हैं सूरदास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, दसवां, तुलनात्मक आलोचना के जनक कौन माने जाते हैं? A Padam Singh Sharma, B Devraj, C Mahavir Prasad Dwivedi या डी बिहारी। तो ये भी आप ध्यान रखें कि जो तुलनात्मक आलोचना के जनक कौन माने जाते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा A Padam Singh Sharma. Next question पर आते हैं, प्रसाद की पहली प्रथम कहानी कौन सी है? ए ग्राम, बी छाया, सी आंधी या डी इंद्रजाल। तो बताओ भाई इसका राइट ऑप्शन हमारा क्या होगा? प्रसाद की जो प्रथम कहानी है वो कौन सी है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, रक्षाबंधन कहानी की कहानी के रचनाकार कौन है? A Vishwambharnath Sharma, B Keshav Prasad Mishra, C Radhika Raman Singh या डी गिरजा कुमार माथुर। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा, जो रक्षाबंधन कहानी के रचनाकार कौन है, इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए विशंभरनाथ शर्मा और इसका प्रकाशन वर्ष है 1913। ये भी आप ध्यान रखें कि यो ये जो दिया गया है रक्षाबंधन कहानी, तो रक्षाबंधन एक नाटक भी है और ये ऐतिहासिक नाटक है, ये हरिकृष्ण प्रेमी का है। तो ये आप ध्यान रखें कि रक्षाबंधन कहानी और रक्षाबंधन नाटक ये दो अलग-अलग विधा में अलग-अलग रचनाकार द्वारा लिखी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, सबसे उत्तम कहानी वह होती है जिसका आधार किसी मनोवैज्ञानिक सत्य पर आधारित हो। यह कथन किसका है? A Premchand, B Prasad, C Agyeya या डी यशपाल। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए प्रेमचंद। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, सबसे उदास कविता की विधा क्या है? ए नाटक, बी कहानी, सी निबंध, डी यात्रा वृत्तांत। तो जो ये सबसे उदास कविता की विधा क्या है, ये बहुत बार पूछा भी गया है और ये हमें पता भी होना चाहिए। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए सबसे उदास कविता, यह एक नाटक है। काफ़ी स्टूडेंट्स कविता से कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन सबसे उदास कविता की जो विधा है वो नाटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, पंद्रहवां, आचरण की सभ्यता किसका निबंध है? ए अध्यापक पूर्ण सिंह, बी रामचंद्र शुक्ल, सी महावीर प्रसाद द्विवेदी या डी बालमुकुंद गुप्त। तो आचरण की सभ्यता किसका निबंध है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए अध्यापक पूर्ण सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। जोर देकर कहना चाहता हूँ कि अगर इस्लाम नहीं आया होता तो इस साहित्य का बाहर आना वैसा ही होता जैसे आज। यह कथन किसका है? ए हजारी प्रसाद द्विवेदी, बी रामचंद्र शुक्ल या सी नगेंद्र या डी रामविलास शर्मा। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा हमारा ए हजारी प्रसाद द्विवेदी। और ये किसके बारे में कहा गया है? तो भक्ति काल के बारे में ये कथन कहा गया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि जोर देकर कहना चाहता हूँ कि अगर इस्लाम नहीं आया तो भी इस साहित्य का बाहर आना वैसा ही होता जैसे आज है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। भक्ति आंदोलन एक जातीय और जनवादी आंदोलन है, यह कथन किसका है? A Grierson, B Muktibodh, C Ramvilas Sharma या डी रामचंद्र शुक्ल। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा हमारा सी रामविलास शर्मा। तो भक्ति आंदोलन एक जातीय और जनवादी आंदोलन है, यह कथन काफ़ी इम्पोर्टेंट है और कई बार पूछा भी गया है। तो ये आप ध्यान रखें कि जो ये कथन है ये रामविलास शर्मा जी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास। यह पंक्तियाँ किस कवि की हैं? ए अज्ञेय, बी रांगेय राघव, सी नागार्जुन या डी केदारनाथ अग्रवाल। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा हमारा सी, ये जो पंक्तियां हैं ये नागार्जुन जी की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। मृगावती का प्रकाशन वर्ष क्या है? ए पंद्रह सौ एक, बी पंद्रह सौ सत्ताईस, सी पंद्रह सौ सत्ताईस या डी पंद्रह सौ बारह। तो मृगावती का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो इसका प्रकाशन वर्ष होगा ए पंद्रह सौ एक। और मृगावती किसकी रचना है? तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो मृगावती है कुतुबन की और इसका प्रकाशन वर्ष भी इम्पोर्टेंट है, आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामायनी में कितने सर्ग हैं? ए पंद्रह, ए पंद्रह है, बी बारह है, सी सोलह है और डी बीस। तो कामायनी में कितने सर्ग हैं? तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए पंद्रह।
तो आज हमने इस वीडियो में जो ट्वेंटी क्वेश्चन हैं वो देखे हैं और जो ये ट्वेंटी क्वेश्चन हैं ये मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। आप इन्हें ज़रूर लगाएं और कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताएं कि ये आपके कितने सही हुए। और अगर आपका कोई भी सजेशन या आपकी कोई भी क्वेरी है तो वो भी आप पूछ सकते हो। और ये भी ज़रूर बताएं कि ट्वेंटी में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपको इसी तरह से महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़ मिलती रहेगी जिससे आपकी तैयारी एक नेक्स्ट लेवल पर पहुंच जाएगी। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आप सभी अपनी फीडबैक ज़रूर दिया करो जिसे मुझे भी ये पता चले जो वीडियोस मैं बना रही हूँ वो आपके लिए यूज़फुल है या नहीं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.